Hello friends, welcome to the GS Magnet. Friends, इस वीडियो में हम लोग जो आपका बिहार पुलिस मध्य निषेध छः सौ नवासी पदों के लिए जो आपका एग्जाम होने वाला है, इसका अब एग्जाम डेट निर्धारित हो चुका है, लेकिन अभी ऑफिशियल नोटिस आना बाकी है। यह कंफर्म हो चुका है कि अब आपका एग्जाम 19 मार्च को ही होगा, ठीक है। जिसके लिए अब हम लोग इस वीडियो में जीके जीएस से 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, जो आपके एग्जाम के पैटर्न पे सारे प्रश्न आधारित है और आपके लिए यह प्रश्न रामबाण होने वाले हैं। तो अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि बिहार पुलिस, बिहार दरोगा और बिहार पुलिस मध्य निषेध से संबंधित कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी प्रश्न को लास्ट तक देखिए, यानी कि प्रश्नों को लास्ट तक सॉल्व कीजिए। जब वीडियो पूरा देखेंगे तब तो सॉल्व हो पाएगा ना, और इससे बहुत ज़्यादा आपको एग्जाम में लाभ मिलेगा इस वीडियो से। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। पहले प्रश्न पे आते हैं कि प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आप सभी से। देखिए, आप सभी से पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि राख का टीला निम्नलिखित में से किस नवपाषाण स्थल से संबंधित है। तो देखिए, अगर इस प्रश्न का सही आंसर का बात किया जाए तो ऑप्शन बी हो जाएगा संगन कल्लू, ठीक है। देखिए, यह बेलारी, कर्नाटक के बेलारी जिला में एक जगह है जिसका नाम है संगन कल्लू और यह कर्नाटक में पड़ता है। यहीं से यानी कि राख का टीला मिला है, नवपाषाण स्थल से संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का दो नंबर है, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? तो अगर बात किया जाए ऑप्शन डी नर्मदा घाटी में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य मिलता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न तीन नंबर है, खदानों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी, कब हुआ था? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए नवपाषाण काल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का चार नंबर, विशाल स्नानागार यानी कि ग्रेट बाथ कहाँ मिलता है? तो यह जो स्नानागार है वह आपका हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है और यह मोहनजोदड़ो ऑप्शन नंबर यानी कि डी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा प्रश्न आप सभी से पाँच नंबर पूछा जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता को लिपि कौन सी, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी, आप सभी को बताना है। तो यह ऑप्शन डी अज्ञात लिपि आज तक पढ़ा नहीं गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न छः नंबर है, सूर्य का दीप्तिमान आमुख जिसे हम देखते हैं क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है ऑप्शन सी प्रकाश मंडल कहलाता है, आप सभी ध्यान रखिएगा।
आप सभी का अगला प्रश्न सात नंबर है, पृथ्वी के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो ऑप्शन ए सूर्य को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। आठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें ज्वालामुखी उद्गार नहीं होते हैं? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, बाल्टिक सागर को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का, अगला प्रश्न नौ नंबर है, यूरोप में उच्चतम पर्वत शिखरों में एक माउंट एल्बस कहाँ स्थित है? तो देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा रूस, जो क्षेत्रफल के दृष्टि से संसार का सबसे बड़ा देश है, ठीक है ना। और इसका विस्तार का बात किया जाए तो यूरोप और एशिया दोनों ही महाद्वीपों में मिलता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का दस नंबर, अलमट्टी बांध किस नदी पर है? तो अलमट्टी जो बांध हो जाएगा आपका कृष्णा नदी, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का, देख लीजिए ग्यारह नंबर। अगला प्रश्न आप सभी का ग्यारह नंबर है, भारत के संविधान के किस भाग में हम नागरिकता से संबंधित प्रावधानों को पढ़ते हैं? तो ऑप्शन बी भाग दो को ध्यान रखिएगा, जो अनुच्छेद पाँच से लेकर के यानी कि ग्यारह तक इसका चर्चा किया गया है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आप सभी का बारह नंबर, नागरिकता से संबंधित प्रावधान संविधान के किस भाग में है? तो आप सभी को अभी ही बताए हैं भाग दो यानी कि ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न तेरह नंबर, भारतीय संविधान अपने नागरिकों को डैश की समानता का वचन देता है। कैसा समानता का वचन देता है आप सभी लोगों को बताना है। तो देख लीजिए अगर बात किया जाए प्रस्तावना का, तो प्रस्तावना में उल्लेख है ऑप्शन यानी कि दो यानी कि बी, हैसियत और अवसर की समानता प्रदान करता है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर शब्द पर गौर कीजिए, हैसियत के मतलब समझते हैं क्या होता है? हैसियत का मतलब होता है प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्रदान करता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का चौदह नंबर, आवश्यकता विहीनता सिद्धांत के प्रतिपादक अर्थशास्त्री कौन है, आप सभी को बताना है। तो professor J K Mehta option B को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पंद्रह नंबर, भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कौन सा क्षेत्र है? तो देखिए कृषि क्षेत्र, ऑप्शन डी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए सोलह नंबर है आप सभी का, किसने भारत में पहली बार व्यय कर लगाने का सुझाव दिया था? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन बी कोल्डोर को आप सभी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना।
चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का सत्रह नंबर। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक वित्त मंत्रालय का विभाग नहीं है? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी बैंकिंग विभाग विभाग का भाग नहीं है, जबकि व्यय, राजस्व और आर्थिक मामला यह यानी कि वित्त विभाग का यानी कि सब्जेक्ट यानी कि विषय है, समझ सकते हैं। अठारह नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत में प्रति व्यक्ति की वार्षिक आय कितनी थी, आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा, दो सौ उनचास पॉइंट यानी कि सिक्स जीरो रुपया था। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का, बड़ा प्रश्न है, थोड़ा सा पढ़ लीजिए स्टेटमेंट को, उसके बाद आते हैं प्रश्न के ऑप्शन पे। सकल घरेलू उत्पाद के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कथन पर आप सभी लोग विचार कर लीजिए, दोनों कथन क्या पूछ रहा है, उसके बाद हम लोग ऑप्शन पे आते हैं। चलिए अब हम लोग ऑप्शन पे आ चुके हैं। उन्नीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन केवल एक हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका बीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जड़ी बूटी यानी कि पॉट हर्ब खेती को संदर्भित करता है? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब दो और ऑप्शन को मैं दिखाता हूँ। इस प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन डी सब्जियों की खेती, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न इक्कीस नंबर है, डेंट्रोलॉजी डैश का अध्ययन है। तो डेंट्रोलॉजी में हम सभी ऑप्शन बी यानी कि काष्ठीय पौधे का अध्ययन करते हैं, ध्यान रखिएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, त्वचा निम्नलिखित में से किस प्रकार की झिल्ली है? तो त्वचा जो हो जाएगा ऑप्शन बी क्यूटेनियस झिल्ली है, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है आप सभी का तेरह नंबर सॉरी तेईस नंबर, वनस्पति कोशिका भित्ति इससे बनी मतलब किससे बनी होती है? तो सेल्यूलोज ऑप्शन ए को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। देख लीजिए चौबीस नंबर प्रश्न है आप सभी लोगों का, निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन क्षार डीएनए से संबंधित नहीं है? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी यूरेसिल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न पच्चीस नंबर, सामान्य कोशिकाओं में डीएनए से आरएनए तक आनुवांशिक जानकारी के प्रवाह की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब आप सभी लोग ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा, प्रतिलेखन कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आपका छब्बीस नंबर, देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है, आप सभी को बताना है। तो C option number C front line यह भाषा प्रोग्रामिंग का नहीं है, ध्यान रखिएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, किसी आंख, कान, नाक तथा गले का निरीक्षण करने के लिए डॉक्टरों द्वारा कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए अवतल दर्पण, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर, किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होने से उत्पन्न ऊष्मा का परिणाम डैश पर निर्भर नहीं करता है। देखिए नहीं वाले इस शब्द को अच्छे से एग्जाम में देखिएगा।
तो ऑप्शन डी इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं, मतलब गलत नहीं है, तीनों ऑप्शन क्या है सही है। पदार्थ पर भी निर्भर करता है, लंबाई पर भी और मोटाई पर भी। चलिए उनतीस नंबर प्रश्न है, कोलेस्ट्रॉल का संबंध डैश से है। तो उनतीस का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, वसा से है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न तीस नंबर है, स्तनधारियों में सबसे छोटी अस्थि डैश होती है। तो तीस का सही जवाब ऑप्शन डी स्टेपिज होती है, ध्यान रखिएगा, जो कान की हड्डी है। अगला प्रश्न इकतीस नंबर, ऑक्सीजन युक्त रक्त का संचरण डैश द्वारा होता है। तो आप सभी लोग हमेशा याद रखिएगा, फुसफुसीय शिराएं ऑक्सीजनीकृत रक्त को फेफड़े में बाएं आलिंद में क्या करती है, पहुंचाती है। तो ऑप्शन ए को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोगों का बत्तीस नंबर, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखिए इस प्रश्न के लिए आप सही लोग सभी लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी नील नदी क्या है, सबसे लंबी नदी विश्व भर की है, जो 6650 किलोमीटर है। किलोमीटर अगर मील में पूछा जाए तो इकतालीस सौ बत्तीस मील इसकी टोटल लंबाई है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका तैंतीस नंबर, पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों को दर्शाने वाले मानचित्र को डैश मानचित्र कहा जाता है। तो उसे राजनीतिक मानचित्र कहा जाता है। अब सॉरी, इसे क्या कहा जाता है, उच्चावच मानचित्र कहा जाता है, जो आपका ऑप्शन क्या है, एक है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आप सभी लोगों का चौंतीस नंबर, रैयतवाड़ी व्यवस्था किसने विकसित की थी? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था को ऑप्शन डी थॉमस मुनरो ने विकसित किया था, ध्यान रखिएगा। पैंतीस नंबर प्रश्न है, पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? तो पल्लवों की राजधानी जो थी ऑप्शन बी मदुरई थी या मदुरे थी, ध्यान रखिएगा। ठीक है ना, नहीं इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी कांचीपुरम हो जाएगा, मदुरई नहीं होगा। ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। कांचीपुरम कहाँ है, तमिलनाडु। ठीक, चलिए अगला प्रश्न छत्तीस नंबर, लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्षता स्पीकर करता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न, यह प्रश्न आपके यानी कि छिहत्तर पर जो बिहार पुलिस मध्य निषेध का एग्जाम हुआ था इसमें पूछा गया था, भारत की राज्य व्यवस्था में कुल कितने, सॉरी राज्यसभा में कुल कितने सीटें हैं। यह प्रश्न नहीं बल्कि वह बिहार विधानसभा में पूछा गया था कि कितना सीट है, तो दो सौ तैंतालीस, ध्यान रखिएगा, सॉरी जो मैंने बोला। ठीक है, चलिए सैंतीस का सही जवाब ऑप्शन ए दो सौ पैंतालीस राज्यसभा का सीट है, ध्यान रखिएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न आप सभी लोगों को क्या हो जाएगा अड़तीस नंबर, देश की सरकार द्वारा डैश पैसों की विनिमय के माध्यम के रूप में स्वीकार कार्य बनाते हैं।
तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी प्राधिकरण को ध्यान रखिएगा। चलिए उनतालीस नंबर प्रश्न है, आयात पर कर निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो इस प्रश्न का सही जवाब व्यापार अवरोध हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चालीस नंबर प्रश्न है, मधेसी जनजाति भारत तथा उसके पड़ोसी देश से संबंधित है। तो चालीस का सही जवाब नेपाल को ध्यान रखिएगा, जो एक प्रकार का पड़ोसी देश है। अगला प्रश्न एक, अगला प्रश्न इकतालीस नंबर है, किन नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो देखिए यमुना नदी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए बयालीस नंबर है, burn again on the mountain नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है, आप सभी को बताना है। तो बयालीस का जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, अरुणिमा सिन्हा को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न तैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से किस राज्य का सर्वाधिक वन्य क्षेत्र है? तो देखिए वन्य क्षेत्र आपसे पूछा जाए तो ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश। ठीक, चलिए अगला प्रश्न चौवालीस नंबर, केरल की नाव दौड़ किस त्यौहार की विशेषता है? तो देख लीजिए चौवालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी ओणम, ओणम ध्यान रखिएगा, ओणम। ठीक, अगला प्रश्न आप सभी का पैंतालीस नंबर, भारत ने अपना एक हजारवां एक दिवसीय मैच किस देश की टीम के साथ फरवरी में खेला? तो देख लीजिए यह जो मैच खेला गया था वो आपका ऑप्शन बी वेस्ट इंडीज को ध्यान रखिएगा, जो 6 फरवरी, कब? 6 फरवरी 2022 को खेला गया था, ध्यान रखिएगा। चलिए छियालीस नंबर प्रश्न है, पहले सुरक्षा एलिवेटर का आविष्कार किसने किया? तो देखिए इसका आविष्कार जो किया था ऑप्शन बी यानी कि इलिसा ओटिस को ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है सैंतालीस नंबर, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की वार्षिक प्रीमियम यानी कि रुपये में कितनी है? तो यह जो है आपका बारह रुपया है, आप सभी ऑप्शन एक को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका अड़तालीस नंबर, हरित गृह यानी कि ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी, पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा रोके गए विकिरण से पृथ्वी का गर्म होना ही क्या। अगला प्रश्न उनचास नंबर है, धातु के एक अमलगम में दूसरा तत्व होता है। तो देख लीजिए जो दूसरा जो आपका तत्व होता है एच जी होता है, जिसे मरकरी या पारा कहा जाता है। यह एक प्रकार का धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, जबकि अधातु का बात किया जाए तो आप सभी लोग ब्रोमीन को ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न पचास नंबर जो आपके प्रैक्टिस सेट का लास्ट प्रश्न है, आज के सेशन का लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से यौगिक का उपयोग शुष्क के रूप में किया जाता है? तो ऑप्शन ए कैल्शियम ऑक्साइड को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, इसी का उपयोग शुष्क के रूप में किया जाता है।
तो आज के इस सेशन में हम लोग 50 अति महत्वपूर्ण जीके जीएस के प्रश्नों को कवर किया है, जो आपके एग्जाम के दृष्टि से यह सेशन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसी बेस पे क्वेश्चन आपको सीधा सीधा एग्जाम में देखने को मिलेगा। इसलिए आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग जितना भी प्रश्न आप सभी को कवर कराया जा रहा है उसको साथ साथ याद रखिए और अपना स्टडी यानी कि पढ़ाई पर और ज़्यादा टाइम दीजिए, जोर दीजिए। साथ साथ कमेंट में हमें अपना अपना स्कोर भी बताइए कि 50 प्रश्न में आपका कितना सही हो पाया, जिससे कटअप का एनालिसिस करने में यानी कि आसानी हो। ठीक है, प्रश्न को लेकर के अगर आप सभी को किसी तरह का कोई डाउट है तो हमें कमेंट में बताइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबा दीजिए और अगर प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो का सॉरी वीडियो को अपने स्टडी ग्रुप फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए, ताकि आपके साथ साथ आपके फ्रेंड का भी रिजल्ट होने में इस वीडियो के क्वेश्चन यानी कि लाभदायक यानी कि योगदान दे सकें। तो चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।